Hello friends, welcome back to my channel Steps to Grow and my name is Parul. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JAIIB examination के बारे में। आई uh, अंडरस्टैंड बहुत सारे लोगों को इसकी नॉलेज नहीं होगी, कुछ लोग ही होंगे जिनको इस एग्ज़ाम के बारे में नॉलेज है। uh, तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि ये एग्ज़ाम सिर्फ उन लोगों के लिए है जो ऑलरेडी जॉब में हैं, जो पेपर क्वालिफाई कर चुके हैं, ऑलरेडी बैंकिंग में आ चुके हैं। ठीक है, तो जो लोग बैंकिंग में नहीं हैं उनके लिए this exam is not important right now. आप लोग फोकस करिए पहले जॉब लेने पे, उसके बाद JAIIB के ऊपर। But I am still making this video कि मैं आप लोगों को इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ जो मुझे नहीं थी। एंड I really think कि इसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन होना ज़रूरी है ताकि जैसे ही आप बैंकिंग सेक्टर में आते हैं आपको पता है कि आपका अगला कदम क्या होने वाला है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे JAIIB exam के बारे में। ये एग्ज़ाम क्यों होता है? इंक्रीमेंट के लिए। आप जब बैंकिंग में आ जाते हैं, आपने सुना होगा कि कुछ एग्ज़ाम्स दे के हम Increments ले सकते हैं, तो JAIIB is one of them. ठीक है, तो जब आप जॉब ले लेते हैं आप उसके बाद JAIIB में एनरोल करा सकते हैं। इसका जो इंस्टीट्यूट है that is IIBF। तो फ्रेंड्स, हम इस एग्ज़ाम के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे आज। ठीक है, तो हमें करना क्या होता है, हमें सबसे पहले IIBF की वेबसाइट पे जाके खुद को एनरोल कराना होता है और उसके बाद आप एग्ज़ाम के लिए रजिस्टर खुद को कर सकते हैं। और जब भी ये एग्ज़ाम नेक्स्ट टाइम होगा उस टाइम पे आप ये एग्ज़ाम में अपीयर कर सकते हैं और अगर आप इसको क्लियर कर लेते हैं तो you will get an increment. ठीक है, अब वो डिपेंड करता है कि आपका अगला इंक्रीमेंट कितनी आ, कितने का ड्यू है। जैसे कि मैं तो अभी सिक्स मंथ्स ही हुए हैं मुझे ज्वाइन किए, तो in case I clear JAIIB तो मेरा नेक्स्ट इंक्रीमेंट जो भी बनता होगा वो अभी लग जाएगा, जो कि वैसे जनरली एक साल के बाद लगता है। ठीक है, JAIIB अगर आप क्लियर हो तो आप CAIIB के लिए अपेयर कर सकते हो, उसमें आपको दो Increments मिलते हैं। ठीक है, तो इस एग्ज़ाम के बारे में मैं बहुत ही बेसिक नॉलेज आप लोगों को इस वीडियो में देने वाली हूँ। Why I am doing this, क्योंकि मुझे पता है मेरे चैनल पे ऐसे लोग भी हैं जो ऑलरेडी SBI में हैं या किसी और बैंक में हैं जो कि क्लरिकल में आ चुके हैं और आगे PO के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या RBI के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, just like me. I just want to guide them a little from my experience. मुझे भी इस चीज़ की नॉलेज नहीं थी, अभी मैं ये एग्ज़ाम्स दे रही हूँ तो मुझे इनके बारे में पता चला है एंड I really think कि आप लोगों को भी थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, तो जब हम एनरोल कर लेते हैं तो सबसे पहले आता है JAIIB। तो JAIIB जिसका एग्ज़ाम अभी मैं दे रही हूँ, इसमें तीन मॉड्यूल्स हैं, यानी कि तीन सब्जेक्ट्स हैं। ठीक है, तो तीन सब्जेक्ट्स में क्या क्राइटेरिया रहता है कि तीनों सब्जेक्ट्स में आपको अबव फोर्टी फाइव स्कोर करना है और जो आपका तीनों का एग्रीगेट होना चाहिए, मतलब जो आपने मार्क्स स्कोर किए हैं तीनों एग्ज़ाम्स में उनको ऐड करके it should be one fifty. तीनों एग्ज़ाम्स आपके हंड्रेड मार्क्स के होते हैं, अबव फोर्टी फाइव आपको स्कोर करना है इंडिविजुअली और टोटल आपका वन फिफ्टी होना चाहिए। तो हम ये मान के चल सकते हैं कि आपको पर सब्जेक्ट फिफ्टी मार्क्स स्कोर करने होते हैं ऑन एन एवरेज। ठीक है, तो right now I am appearing for this exam. Saturday को मेरा फर्स्ट एग्ज़ाम था जिसका नाम था principles and practices of banking.
सेकेंड एग्ज़ाम मेरा हुआ ए एफ पी का, that is accounting and finance for bankers. अभी थर्ड एक एग्ज़ाम मेरा बाकी है जो कि नेक्स्ट वीक है। आई रियली होप कि मैं उसको क्लियर कर पाऊँ। uh, मेरा फर्स्ट और सेकेंड एग्ज़ाम पास हो चुका है। अभी थर्ड एग्ज़ाम अगर मैं क्लियर कर लूँगी तो I will be declared JAIIB qualified और उसके बाद मेरा एक इंक्रीमेंट लग जाएगा। दूसरा इसका क्या यूज़ है कि जब आप JAIIB और CAIIB दोनों क्वालिफाई कर लेते हो तो आप तीन साल के बाद Promotion ले सकते हो। तीन साल के बाद आपका इंटरव्यू होगा और आप प्रमोट करके टीओ बन सकते हो, that is a training officer. ठीक है, तो जैसे कि पीओ होता है उसी के इक्विवेलेंट टीओ होता है। पीओ होता है जब आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करके डायरेक्टली SBI में आते हो, और टीओ होता है अगर आप क्लरिकल से प्रमोट होके जैब और कायब क्लियर करके अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हो तो that is called TO. Okay, अब इस एग्ज़ाम में कैसा रहता है कि जब आप एग्ज़ाम देने जाते हैं, एग्ज़ाम कंप्लीट करते हैं, उसे सबमिट करते हैं, उसी वक्त आपका स्कोर कार्ड वहाँ पर आ जाता है। अगर आपने 45 से ज़्यादा स्कोर किया है तो आप पास हो, अगर 45 से कम किया है तो आप फेल हो। पर ऐसा कुछ नहीं बताया जाता एग्ज़ाम ख़त्म होने पे, बस स्कोर बताया जाता है। जब आपके तीनों एग्ज़ाम्स हो जाते हैं उसके बाद फाइनल रिज़ल्ट आप लोगों को मेल किया जाता है, जिसमें आपको बताया जाएगा कि इफ़ यू हैव क्वालिफाइड और यू हैव नॉट. ठीक है, तो मेरे अभी दो एग्ज़ाम्स हो चुके हैं फ्रेंड्स। फर्स्ट एग्ज़ाम में आ, मैंने बहुत कम स्कोर किया। आई विल नॉट लाई कि मैंने इस एग्ज़ाम के लिए कुछ खास प्रिपरेशन नहीं की थी। Actually I was very lenient और जॉब के साथ अभी नई नई जॉब है, मैं कॉप अप नहीं कर पा रही थी, मुझे पढ़ने का टाइम नहीं मिल रहा था, तो मैंने कुछ खास प्रिपरेशन नहीं की थी। But provided I am from commerce background, मैंने बी कॉम किया है and I have always been a good student, मैंने अच्छे से पढ़ाई बी कॉम में करी हुई थी, तो उसके बेसिस पे I am able to clear these exams. तो मैंने principles and practices of banking का जब एग्ज़ाम दिया तो I scored forty seven marks out of hundred. Forty five qualifying है तो मेरा पास हो गया, पर फिफ्टी मुझे चाहिए ईच सब्जेक्ट में if I want to qualify all the three exams. तो उसमें फोर्टी सेवन है तो मुझे वो कवर अप करना था नेक्स्ट एग्ज़ाम में। तो I was very tensed giving my accounting exam, accounting and finance for bankers का एग्ज़ाम था, तो मुझे बहुत टेंशन थी कि इसमें एटलीस्ट मुझे फिफ्टी थ्री मार्क्स तो लेने ही हैं ताकि मेरा फिफ्टी का एवरेज इन दोनों में हो जाए। But I my luck worked very well there and I scored sixty five marks out of hundred in A F B. अभी मेरा थर्ड एग्ज़ाम बाकी है, आई रियली होप कि मैं उसको भी क्लियर कर लूँ। जो लोग JAIIB के लिए आगे अपीयर होना चाहते हैं या इस बार हो रहे हैं, आप प्लीज़ अपने जो भी डाउट्स हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, आप उनको मेरे कमेंट्स में डाल सकते हो। कुछ भी पूछना है इन केस मुझे पता होगा, I will completely share it with you because this is a new experience for me as well. This channel is basically about sharing my experiences with you people. जो चीज़ मैं एक्सपीरियंस करती हूँ मैं चैनल पर डाल देती हूँ ताकि जो लोग मेरे बाद आएँ उन लोगों को ये चीज़ किसी से पूछनी ना पड़े, उनको मेरी वीडियो से कुछ नॉलेज मिल जाए। अगर आप लोग ये चाहते हो कि मैं अपने चैनल पे ये चीज़ शेयर करूँ कि JAIIB की प्रिपरेशन किस तरीके से आप कर सकते हैं, paper one and paper two I have qualified, तो एटलीस्ट मैं उन चीज़ों के बारे में तो आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकती हूँ। If you want that you can ask me, I will do that for you. बाकी फ्रेंड्स I think this is all that I wanted to share in this video. Thanks for watching my video guys. आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें, मेरी वीडियोस के नीचे कमेंट करें, वीडियोस को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Please, it will mean the world to me and I will see you in my next video. Thanks for watching friends, bye bye.